दोस्तों बात करते हैं यह हमारा में डोर है में डोर में हमने क्या कहा है यह साइड में टैल लगाई हुई है और एक SS304 स्टील का गेट लगा दिया है और यह के उपर सीलिंग में लाइट लगा दिया है अंदर एंट्री करते हैं अंदर एंट्री करते हैं तो एंट्री करने क बड़ा और नीचे एक ड्रोर दी हुई है और नीचे सटर है और यह उपर अपना हमने लोफ्ट बना दिया इस टोरीज के लिए और इस दिवार पर हमने पैंट का एक डिजाइन क्रेट किया हुआ है इस तरह से कि मैं फोल की q ao Çaा करते हैं जब आपढ़े करते हैं हमने कि वोल हपा हाइलिएकि यह और इस तरह सरे हरा हुआ हां लुट्र करते हैं यहां पर हमने चैनल पनाया हुआ है संट इस तरह से में जाख़ेक ऩर निचंगे तो और अवर और बात करते हैं कि चेंगी किचन हम ने मने उसमें इस तरह कि है जो पुरा लूका आता हैसे तरह कि आता है송 में नीचे हमने आपको ए तिक दिया खुए और उपर कि वाइड जिया ओडिया हुआ है चिम्नी के आसपास में चारणी बाद गथा लिगा को दोस्तों चलते हम अपने मास्टर बैडरूम की तरफ मास्टर बैडरूम में जैसे ही हम एंट्री गढते हैं तो सामने हम यह वोड्रोब बनाई है जिसमें यह आपका अवर्ड लगाय हुआ बीच में वाइट लर की वाइट कर दिया है और यह हमने वॉल हाइलेट कर दिया है और यह हमने बड़ी वोड्रोप बनाई हुई है इस तरह से, उपर आपके लॉफ्ट जाती है और आपका ये बीच में पांच सेटर की अलमारी है अंदर की स्पेस दिखाएता हूं मैं अंदर में कुछ इस तरह सा है उपर ये हमारा हेंगर स्पेस है जाता है एक नीचे ड्रोर है और एक नीचे फोल्डेबल सेल्फ और इधर ये हमने एकवल साइज के इस पार्ट को सेम भाग में डिवाइड कर दिया है आप फोल्डेबल सेल्फ में अगर कुछ बड़ा समान रखना चाहते हो तो इस एल फोल्डेबल आप हटाकर कुछ बड़ा समान रख सकते हो इधर आपका एक छोटा सा हेंगरी स्पेस आजाता है दो ड्रोर आज आती है और नीचे आपका ओपनी से कुछ बिसमें बड़ा समान रख सकते हो आप और हम पांचे पार्ट की बात करते हैं पांचे पार्ट में हमने क्या किवा है इसमें अंदर ड्रेसिंग दिया हुआ है इधर यह आपका सामने ड्रेसिंग आ जाता है और यहां पर इस्टोरेज के लिए इस्पेस बना दिया है इधर हेइं पूर दो लुक आता है हमारे का कुछ की की इस तरह से पूरा लुक आता है । एंट्री करते हैं सेकंड बेर्टरूम है संड वाले हमने वाली कर दिए 10 तरह से डिज़ा दिजाइन बना दिया है और इधर एक यह wardrobe बनाई हुई है वाड्रोब के अंदर की बात करें तो आपका यह हंगर इस्पेस रहता है एक ड्रोर आजाती है और ओपने इस्पेस और नीचे ही सूर रहका जाता है इसमें और इधर यह आपके equal size के, sam size के इस बात को उन्हों साइज में डिवाइड कर गया है और यह उपर आपकी लोफ्ट आजाती है